दोस्तों नमस्कार। कोरोना के खिलाफ जो लड़ाई है वो लगातार पूरी दुनिया में बहुत ही मुश्किल होती जा रही है और दुनिया के तमाम देश अपने अपने ढंग से इस लड़ाई को जीतने की कोशिश कर रहे हैं, लोगों की ज़िंदगी बचाने की कोशिश कर रहे हैं। पुनीत सर नमस्कार, कैसे हैं आप? आप लगातार बहुत ही अच्छी रिपोर्ट्स कर रहे हैं लाइव, मैं लगातार देखता रहता हूँ। आलोक भाई साहब नमस्कार जी। सही कहा आपने, पूरी दुनिया में बुरा हाल है, बहुत ही मुश्किल हालात बने हुए हैं और हर देश को ज़बरदस्त ढंग से प्रभावित किया है कोरोना ने। हितेश जी कैसे हैं? हितेश जी बहुत ही जुझारू फोटो जर्नलिस्ट साथी हैं। नीरज जिटोली जी आ गए हैं। नीरज जी नमस्कार, आपने कई महत्वपूर्ण सवाल उठाए थे पिछली बार। पिछले लाइव में ख़ास तौर पर दो मुद्दों पर बात की थी हमने, शिक्षा और चिकित्सा। उस लंबी बातचीत के बाद बहुत सारे मित्रों के कमेंट्स आए और मुझे लगा कि इसको दो हिस्सों में इस विषय पर बात करनी चाहिए हमें। शिक्षा पर हम अलग से बात करें और Health के ऊपर अलग से बात करें। तो चूँकि इस समय Health का इशू बड़ा है, वो एक बड़ी चुनौती है, तो पहले Health के मुद्दे पर ही बात करते हैं और आने वाले दिनों में हम एजुकेशन पर भी बात करेंगे। राजकुमार यादव जी देख रहे हैं, पुनीत सर लिख रहे हैं, झांसी अभी तक सुरक्षित था लेकिन आज यहाँ भी कोरोना आ गया। ओहो, बताइए, जो इलाके अभी तक ऐसे थे, जो ज़िले ऐसे थे जहाँ पर कोरोना नहीं पहुँचा था, वहाँ भी पहुँचना शुरू हो गया है। बहुत ही सतर्क रहने की ज़रूरत है। हम सबको लॉकडाउन के नियमों का पालन करने की ज़रूरत है, फिजिकल डिस्टेंसिंग डिस्टेंसिंग बनाए रखने की ज़रूरत है। नवीन आ गए हैं बागपत से, नवीन चिकारा जी, कैसे हैं नवीन जी? सीमा शर्मा जी जुड़ी हैं, नमस्कार सीमा जी। तो आज हम Health के इशू पर बात करेंगे और इसमें कई सारे फैक्टर्स पर हम बात करेंगे। हमारे देश की क्या स्थिति है, हमारे देश का Health सिस्टम कितना मजबूत है और किस तरह के संसाधन हमारे देश के पास हैं Health के सेगमेंट में, इस पर बात करेंगे। और दुनिया के एक ऐसे देश के बारे में बात करेंगे जिसका मेडिकल Health सिस्टम बेहद पुख्ता है और वो दुनिया के कई देशों में इस वक्त कोरोना के खिलाफ मेडिकल सेवाएं दे रहा है। नीरज जी नमस्कार, नीरज जिटोली जी जुड़े हैं। और इसके साथ ही हम बात करेंगे इस पर कि किस तरह का मॉडल हमारे देश में Health को लेकर होना चाहिए या हो सकता है और उसकी क्या सीमाएं हैं ऐसा करने की। लेकिन उससे पहले थोड़ी सी बात कोरोना योद्धाओं के बारे में करेंगे, उन डॉक्टर्स के बारे में करेंगे जो इसके खिलाफ लड़ रहे हैं, लोगों की जान बचा रहे हैं। सीमा जी नमस्कार। उन कोरोना योद्धाओं के बारे में बात करेंगे और लेकिन सबसे पहले बात करते हैं एक दो ऐसे वीडियो पर। सोमेन ढाका जी जुड़े हैं, बार एसोसिएशन बागपत के अध्यक्ष रहे हैं सोमेन जी, बहुत जुझारू नेता हैं। धीरेन्द्र सिंह जी जुड़े हैं। आप सब कुशल होंगे और सारे जो प्रिकॉशंस हैं वो ले रहे होंगे, अपने आसपास के लोगों को जागरूक कर रहे होंगे, ये भरोसा है हमें। तो पहले मैं बात करता हूँ हाल के कुछ वीडियोस पर जो लोगों ने खुद बनाकर सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर वीडियो डाले हैं। डॉक्टर संदीप पहल जी, सच भारत के नाम से उनका अकाउंट है, वो भी जुड़े हैं। अभी दो वीडियो कल सामने आए। एक लोनी का था जिसमें लोनी में रहने वाले एक व्यक्ति ने अपने दो बच्चों के साथ अपना वीडियो बना करके सोशल मीडिया में डाला था और उसने कहा था कि मेरठ मेडिकल कॉलेज में उसकी पत्नी एडमिट है, उसको कैंसर भी है और कहीं कोरोना तो नहीं हो गया है। इस आशंका के चलते वो टेस्ट कराना चाहते थे और वो खुद लेकर के गए थे अपनी पत्नी को, खुद उन्होंने सरकारी डॉक्टरों के पास लेकर के गए थे और वहाँ से उनको मेरठ मेडिकल कॉलेज भेज दिया गया। विनीत जी नमस्कार। और मेरठ मेडिकल कॉलेज में उनकी पत्नी ने वीडियो कॉलिंग के जरिए, तरुण भाई साहब नमस्कार, तरुण ढाका जी जुड़े हैं, बहुत ही वरिष्ठ वकील हैं मेरठ के।
वो वीडियो के ज़रिए अपनी, अपने पति को महिला ने दिखाया कि वहाँ उसके पास कोई फैसिलिटी नहीं है, कोई इलाज नहीं कर रहा है, दवाई खाने पीने की व्यवस्था नहीं है। ऐसी बातें कहते हुए लोनी के उस व्यक्ति ने यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी से प्रार्थना की हाथ जोड़कर कि मेरी पत्नी को बचा लीजिए, उसको कैंसर है और उसकी जान चली जाएगी। साथ में उसके दो बच्चे भी मौजूद थे। दूसरा वीडियो मेरठ से ही आया, जिसमें केसरगंज में एक बुजुर्ग की डेथ हुई थी कुछ दिन पहले, और उसके एक रिश्तेदार ने वो वीडियो डाला और कहा कि वो लगातार ये कोशिश कर रहे थे कि उनके रिश्तेदार को, बुजुर्ग को इलाज मिले। वो दुकान चलाते थे एक, और उनको समय पर इलाज नहीं मिला। उन्होंने लगातार हायर अथॉरिटीज़ से भी कांटेक्ट किया, तब भी इलाज नहीं मिला और अल्टीमेटली उनकी डेथ हो गई। और डेथ होने के कुछ घंटे पहले उनका सैंपल लेकर के जांच के लिए भेजा गया, जिसका रिजल्ट भी नहीं आया था उस समय तक। हालांकि उनके वीडियो डालने के बाद देर शाम तक उनकी रिपोर्ट आ गई और वो कोरोना पॉजिटिव निकले। दूसरा जो वीडियो लोनी के व्यक्ति ने डाला था उसका भी संज्ञान लिया शासन ने, और संज्ञान लेते हुए शासन ने उसमें तत्काल कार्रवाई की और उनको जो है इलाज मुहैया कराया। वो जो महिला मेडिकल कॉलेज में एडमिट हैं। तो इस तरह की ऐसी चीज़ें भी आ रही हैं हमारे सामने जो भरोसा तोड़ती हैं, कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं सवाल खड़ा करती हैं हमारे देश के मेडिकल Health सिस्टम के ऊपर। लेकिन मित्रों, इस संकट के दौर में मेडिकल Health सिस्टम पर भरोसे का सवाल खड़ा होने के पहले हमें ये देखने की ज़रूरत है कि आखिर हम मेडिकल Health की जो फैसिलिटीज़ हैं उनमें कहाँ स्टैंड करते हैं, कहाँ टिकते हैं। उसके पहले मैं बात करूँगा थोड़ी देर उन डॉक्टरों की ज़िंदगी के बारे में जो इस समय लगातार कोरोना से लड़ रहे हैं, उनकी जान को भी खतरा है और वो दूसरों की जान बचाने के लिए लगातार काम कर रहे हैं। इस वक्त जब हम डॉक्टरों की बात कर रहे हैं तो हम केवल सरकारी डॉक्टरों की बात कर रहे हैं मित्रों, क्योंकि सरकारी सेवाओं में लगे हुए डॉक्टर ही कोरोना ड्यूटी में लगे हैं और निजी चिकित्सकों को इसमें नहीं लगाया गया है और निजी चिकित्सकों को सरकार ने मना भी किया है कि वो कोई कोरोना का पेशेंट भर्ती नहीं करेंगे। यानी इस वक्त जो निजी चिकित्सक हैं वो भी आम लोगों की ही तरह हैं और जो सरकारी डॉक्टर हैं वही केवल कोरोना से लड़ रहे हैं। तो यानी जब मैं बात करूं, डॉक्टर शब्द का इस्तेमाल करूं, तो आप समझिए कि सरकारी डॉक्टर की बात हो रही है। वीरेंद्र देशवाल जी, आनंद जैन जी, कैसे हैं आप सब? अनंत जी कैंट बोर्ड के बहुत ही जुझारू पार्षद हैं। वीरेंद्र जी बिजनौर के युवा पत्रकार हैं।
आप सब ठीक होंगे उम्मीद करता हूँ। तो ऐसे वक्त में जो सरकारी डॉक्टर कोरोना के खिलाफ लगे हुए हैं उनके सामने कई तरह का खतरा है। एक तो ये बड़ा खतरा है कि कहीं वो खुद कोरोना से संक्रमित ना हो जाएं। दूसरा, उनकी जो वर्किंग कंडीशंस हैं वो बहुत ख़तरनाक हैं, वो बहुत मुश्किल हैं। इस समय कोरोना ड्यूटी में लगे हुए डॉक्टर्स 10-10, 12-12, 15-15 घंटे ड्यूटी कर रहे हैं। और मुजफ्फरपुर से हमारे वरिष्ठ साथी जुड़े हैं गणेश मेहता जी, ललित यादव जी जुड़े हैं। नमस्कार आप सभी को। तो मैं बात कर रहा था कि जो कोरोना वॉरियर्स लगे हुए हैं, जो डॉक्टर्स लगे हुए हैं, उनकी जान को ज़बरदस्त खतरा है। संकल्प जी नमस्कार, कैसे हैं आप? तो उनकी जान को ज़बरदस्त खतरा है। और जो पीपीई किट, शुरुआत में तो पीपीई किट का भारी संकट इस देश में था और डॉक्टर्स को मिल नहीं पा रही थी शुरुआती दौर में, लेकिन पीपीई किट वो किट है जो डॉक्टरों को कोरोना का संक्रमण होने से बचाती है, सेफ रखती है उन्हें। शुरुआत में हमारे देश में इस किट का भारी अभाव था, बाद में इसको सरकार ने आयात भी किया दूसरे देशों से, यहाँ भी बननी शुरू हुई। और जिस वक्त चाइना में ये क्राइसिस आया था कोरोना का, तो हम टेलीविज़न पर देख रहे थे कि ये जो पीपीई किट पहने हुए उनके डॉक्टर्स, उनकी पुलिस, उनके जो भी कोरोना वॉरियर्स थे, वो सब इस किट को पहने हुए थे। और उनका वो उस तरह की यूनिफॉर्म जब हमारे देश में कोरोना एंट्री कर रहा था तो वो बहुत दिनों तक टेलीविज़न स्क्रीन पर भी नहीं दिखी उस तरह की यूनिफॉर्म। और सरकार को काफ़ी समय लगा उसकी व्यवस्था करने में, लेकिन अंततः काफ़ी हद तक उसकी व्यवस्था हुई है। लेकिन वो पीपीई किट पहनना भी कोई बहुत आसान काम नहीं है, उसको पहन करके काम करना। मैंने कई रिपोर्ट्स में पढ़ा कि पीपीई किट पहनने के बाद आठ घंटे तक डॉक्टर्स उसको चेंज नहीं करते हैं, वो यूनिफॉर्म निकालते नहीं हैं, और उस आठ घंटे के पीरियड में वो पानी नहीं पी सकते, खा नहीं सकते, टॉयलेट वॉशरूम तक नहीं वो जा सकते हैं। उस सिचुएशन में लगातार आठ घंटे उसको पहने रहना होता है उन्हें, और वो बहुत ही मुश्किल हालात हैं। और वो जब घर जाते हैं अपने तो उनको खुद को अलग रखना पड़ता है, खुद को क्वारंटीन जैसी सिचुएशन में रखना पड़ता है। उनके कपड़े अलग होते हैं, उनके घर में खाने के बर्तन अलग हैं, वो अपने परिवारों के लोगों से महीनों महीनों से नहीं मिले हैं। कुछ लोगों ने बाहर ही रहने की व्यवस्थाएं की हैं। और इस बीच इस तरह की खबरें भी आई हैं कि जो डॉक्टर्स हैं उनके साथ झगड़े भी हुए हैं, कुछ उपद्रवियों ने उनके साथ मारपीट भी की है, कुछ असामाजिक तत्वों ने। और कई जगह से ऐसी खबरें आई, खुद मेरठ से ही ऐसी खबर आई कि एक डॉक्टर को निकाल, वो किराए पर रहते थे, लोगों ने वहाँ पीट दिया और कहा कि आप बाहर जाइए, यहाँ आपको ये मकान खाली कीजिए और कॉलोनी में मत आइए, आपको जो है संक्रमण, आप संक्रमण फैला सकते हैं और दूसरे लोगों को। तो इस तरह की चुनौतियाँ भी कोरोना वायरस वॉरियर्स के सामने आई। डॉक्टर मोनू सिंह जी जुड़े हैं, किशन कुमार जी जुड़े हैं। मोनू सिंह जी कह रहे हैं सार्थक और सामूहिक संवाद, धन्यवाद मोनू जी। तो कोरोना वॉरियर्स इन विषम परिस्थितियों में भी, जबकि उनके पास पर्याप्त संसाधन नहीं है, उनके पास किट नहीं है पर्याप्त, उनके पास लड़ने के संसाधन नहीं है, डॉक्टरों की संख्या बेहद कम है, उनकी ड्यूटी आवर्स लंबे हैं, तब उनको सामाजिक तौर पर भी विषम परिस्थितियों का सामना करना पड़ रहा है। एक ये तस्वीर है हमारे देश की कोरोना की लड़ाई के दौरान। लेकिन इनकी वजह क्या है? आखिर लोगों को इस तरह के वीडियो क्यों डालने पड़ रहे हैं? कोरोना वॉरियर्स को ये सब चैलेंजेस क्यों फेस करने पड़ रहे हैं? इसके पीछे जाने की ज़रूरत है और इसकी इनसाइड स्टोरी हमारे मेडिकल Health सिस्टम में छुपी हुई है। अगर हम अपने देश के मेडिकल Health सिस्टम की जो स्थिति है उसको गंभीरता से और बारीकी से देखें तो हम ये पाएंगे कि उसी की वजह से कोरोना कोरोना वॉरियर्स को इस तरह की चुनौतियां झेलनी पड़ रही हैं, उसी की कमजोरी की वजह से देश में लोगों को समस्याएं झेलनी पड़ रही हैं। विपिन जी जुड़े हैं। विपिन जी नमस्कार। विपिन जी ने और गणेश मेहता जी ने दोनों ने मेडिकल Health को लगातार लंबे समय तक कवर भी किया है, वो बेहतर ढंग से जानते समझते होंगे इसको, और मुझे उम्मीद है कि वो कुछ अच्छे कमेंट्स जोड़ करके इसको और बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे इस चर्चा को। मित्रों, जब हम मेडिकल Health सेवा की तरफ देखते हैं अपने देश की, तो एक जो इंटरनेशनल रैंकिंग है दुनिया के तमाम देशों की मेडिकल Health सेवाओं की, उसमें हमारे देश की स्थिति एक सौ अट्ठावनवें नंबर पर है। एक सौ पचानवे देशों की जो रैंकिंग है मेडिकल Health सेवाओं की, उसमें हम एक सौ अट्ठावनवें नंबर पर टिकते हैं। यानी दुनिया में बहुत ही कमज़ोर ढांचा हमारे यहाँ Health फैसिलिटीज़ का है, ये रिपोर्ट ये बताती है। धीरेन्द्र सिंह जी कह रहे हैं कि मैं अभी मुरादाबाद में हूँ, यहाँ सरकारी डॉक्टर निजामुद्दीन जी कोरोना से संक्रमित हो गए और अस्पताल में भर्ती होने के लगभग एक हफ्ते बाद कोरोना से ज़िंदगी हार गए। अगर समुचित संसाधन होते तो शायद डॉक्टर निजामुद्दीन को बचाया जा सकता था। सही कह रहे हैं धीरेन्द्र जी, इस तरह की खबरें देश भर में कई जगह से आई हैं जहां कोरोना वॉरियर्स, जहां डॉक्टर संक्रमित हो गए, कई जगह लोगों को जान गंवानी पड़ी है, कई जगह डॉक्टर्स भर्ती हैं और पैरामेडिकल स्टाफ को भी ये चुनौतियां झेलनी पड़ रही हैं।
ये बात सही कह रहे हैं आप। तो हम बात कर रहे थे कि हमारा मेडिकल Health सिस्टम इंटरनेशनली जब कंपेयर करते हैं, जब तुलना करते हैं तो कहाँ टिकता है। तो एक सौ पचानवे देशों के कंपैरिजन में हमारा मेडिकल Health सिस्टम एक सौ अट्ठानवे नंबर पर टिकता है, जो बहुत ही ख़राब स्थिति है। और भारत ऐसा देश है जहाँ 130 करोड़ की आबादी है, जहाँ पॉपुलेशन डेंसिटी बहुत ज़्यादा है बहुत सारे इलाकों में, ख़ास तौर पर हिंदी बेल्ट के जो राज्य हैं उनमें, उत्तर भारत के जो राज्य हैं उनमें, आंध्र प्रदेश में, केरला में, इनमें बहुत ही डेंस पॉपुलेशन है, बहुत ही जनसंख्या घनत्व बहुत ही ज़्यादा है। ऐसे ऐसे इलाकों में भी india जो है जीडीपी का केवल 1.2 परसेंट मेडिकल Health सिस्टम पर खर्च करता है, जबकि दुनिया में तमाम देश ऐसे हैं जो अपनी जीडीपी का 10 परसेंट, बारह परसेंट, तेरह परसेंट तक मेडिकल Health सिस्टम पर खर्च करते हैं। इवन मालदीव जैसा छोटा देश भी तेरह प्रतिशत रकम अपने जीडीपी की मेडिकल Health सेवाओं पर खर्च करता है। दुनिया के तमाम देश मेडिकल Health को, आदमी की ज़िंदगी को बहुत गंभीरता से लेते हैं और हमारे देश में मेडिकल Health को, आदमी के स्वास्थ्य को, उसकी ज़िंदगी को कितनी गंभीरता से लिया जाता है, आप इसका अंदाज़ा इसी से लगा सकते हैं कि हमारी सरकारें कुल जीडीपी का 1.2 परसेंट ही मेडिकल Health पर खर्च कर रही हैं। बहुत ही चिंता की बात है ये। हमारे देश में 10,700 लोगों पर एक डॉक्टर की उपलब्धता है। एक क्वालिफाइड डॉक्टर के ऊपर 10,000 से ज़्यादा मरीजों के इलाज करने की का बोझ है। 10,000 से ज़्यादा मरीजों की जिम्मेदारी एक डॉक्टर के पास है। वर्ल्ड Health ऑर्गेनाइजेशन का जो स्टैंडर्ड है इंटरनेशनल, वो ये कहता है कि मिनिमम एक हज़ार लोगों के ऊपर तो कम से कम एक डॉक्टर होना ही चाहिए। भारत में कुल 11 लाख एलोपैथिक डॉक्टर्स हैं। विजय पंवार जी जुड़े हैं, हमारे साथी हैं बहुत ही पुराने। विजय जी नमस्कार। यानी हमारे यहाँ 11 लाख एलोपैथिक डॉक्टर्स हैं, 10,700 लोगों पर एक डॉक्टर है। पूरे देश में 26,000 सरकारी अस्पताल हैं 135 करोड़ लोगों के ऊपर, यानी कि करीब 50,000 लोगों पर एक अस्पताल है। एक अस्पताल के ऊपर 50,000 लोगों के इलाज की जिम्मेदारी है। और देश की राजधानी दिल्ली में तो ये आंकड़ा और भी ख़राब है, वहाँ तो एक अस्पताल के ऊपर एक लाख लोगों के इलाज की जिम्मेदारी है। हम अगर देखें कि बीमारियों की क्या स्थिति है भारत में, अगर हमारा दे, हमारे देश की भौगोलिक परिस्थितियाँ ऐसी होती, हमारे देश का इकोसिस्टम ऐसा होता कि यहाँ बीमारियाँ कम होती, तब ये समझ में आ सकता था कि हम इतना कमज़ोर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करें, इतना कम पैसा हम एजुकेशन Health पर, एजुकेशन मेडिकल Health पर खर्च करें।
लेकिन बीमारियों के लिहाज से हमारा देश बेहद संवेदनशील है। विजय जी प्रणाम, धन्यवाद जुड़ने के लिए। मोहित जी नमस्कार। आपने कहा, मोहित जी जोड़ रहे हैं कि देश में केवल 40 लाख सरकारी वेंटिलेटर हैं, बहुत ही ख़राब स्थिति है। बागपत से हमारे पत्रकार साथी संजय त्यागी जुड़े हैं। संजय जी नमस्कार। आप सब कुछ तथ्य जोड़ते रहेंगे तो ये संवाद, ये चर्चा और सार्थक होगी और बेहतर होगी। आप इसमें लगातार चीज़ें जोड़ सकते हैं। मैं आप सबको आमंत्रित करता हूँ कि इस पर बात होनी चाहिए और हम इस पर जितना बात करेंगे उतना बेहतर होगा, उतना एक दबाव बनेगा हमारे सिस्टम के ऊपर, हमारे सरकार के ऊपर, और हमारी सरकार का ध्यान इस तरफ जाएगा और वो जब ध्यान जाएगा तो मेडिकल Health फोकस में आएगी। तो आज के दौर में तो कम से कम मेडिकल Health को सरकार के फोकस में आना ही चाहिए और एक लॉन्ग टर्म प्लान बनाना चाहिए, क्योंकि ये तो महामारी है और महामारियाँ लगातार आती रहती हैं एक निश्चित अंतराल के बाद दुनिया के तमाम देशों में। अगर महामारियों से भी हम सबक नहीं लेंगे तो कैसे काम चलेगा। विपिन जी लिख रहे हैं कि संसाधन ऊँट के मुंह में जीरा जैसे हैं और जीरा खाकर immunity बढ़ाने की सलाह दी जा रही है। सही कहा आपने विपिन जी। सोशल मीडिया में बहुत सारे ऐसे मैसेज भी चले कि जीरा खाकर immunity बढ़ा लें, इलायची खाएं, मिर्च खाएं और तमाम सारी चीज़ें। उनका एक अलग पहलू हो सकता है, उनमें कितना दम है, क्या स्थिति है, वो कोरोना से लड़ने में इंसान को कितना सक्षम बना सकती है, एक डिफरेंट इशू है। इस पर भी हम बात करेंगे। दुनिया का वो छोटा सा देश जो साठ हज़ार से ज़्यादा डॉक्टर जिसने दुनिया के तमाम देशों में भेज रखे हैं, उसने immunity डेवलप करने की भी एक दवा ईजाद की थी जो ख़ास तौर पर फ्लू में immunity बढ़ाने का काम करती है और दुनिया के तमाम देशों में उस दवाओं का ज़बरदस्त ढंग से इस्तेमाल हुआ है, उसकी ज़बरदस्त एक्सेप्टेबिलिटी भी है। इस पहलू पर भी विपिन जी हम बात करेंगे। संजय जी नमस्कार। तो मैं बीमारियों की तरफ चलता हूँ कि देश की स्थिति बीमारियों के मामले में क्या है, हमारा देश बीमारियों के लिहाज से किस सिचुएशन में है, किस तरह की बीमारियां हमारे यहाँ होती हैं। मित्रों, कोरोना तो एक ऐसी महामारी है जो अचानक आई है और इसका, डॉक्टर साहब नमस्कार, डॉक्टर राजकुमार बजाज जी जुड़े हैं, आप कुछ मेडिकल Health से जुड़ी कुछ चीज़ें जोड़ेंगे, मुझे ऐसी उम्मीद है। तो हमारे हमारे देश में ये कोरोना में की मैं बात कर रहा था, कोरोना तो ऐसी बीमारी है जिसका अभी तक दुनिया में कोई इलाज नहीं खोज पाया है, कोई वैक्सीन नहीं आ पाया है और दुनिया अभी ये नहीं समझ पाई है कि इससे कैसे लड़ना है। अभी तक बस एक ही बात समझ में आ रही है कि सोशल डिस्टेंसिंग, फ़िज़िकल डिस्टेंसिंग बनाए रखनी है। लेकिन मित्रों, एक बड़ा सवाल ये भी है कि फ़िज़िकल डिस्टेंसिंग और ये लॉकडाउन की जो सिचुएशन है, ये india कब तक बर्दाश्त कर सकता है? एक्सपर्ट्स ये भी कह रहे हैं कि अभी दूर दूर तक भी कोरोना का कोई मुकम्मल इलाज दिखाई नहीं दे रहा है। शुरू में ऐसी जो बातें चल रही थी कि शायद टेम्परेचर बढ़ने के बाद भारत में कोरोना का कहर कुछ कम होगा, तो ऐसा होता हुआ भी दिखाई नहीं दे रहा है। और अभी तक कोई वैज्ञानिक अध्ययन ऐसा नहीं आया है जो ये साबित करे कि टेम्परेचर बढ़ने से ये ख़त्म हो जाएगा। सत्यकाम मानव सेवा समिति हमारे यहाँ साथ जुड़े हैं, मनुदेव जी जुड़े हैं, धन्यवाद। संकल्प जी ने कुछ चीज़ें जोड़ी हैं, धन्यवाद संकल्प जी। तो सवाल ये है, मोनू जी कह रहे हैं यह सही समय है जब देश की राजनीति और नेतृत्व में एक नई शुरुआत हो सकती है। देश की राजनीति को जाति, धर्म, क्षेत्र और सतही चीज़ों से अलग हटकर मुद्दे आधारित चीज़ों पर फोकस करना होगा। सर्वेश पुंडीर जी जुड़ी हैं, बहुत ही जुझारू सामाजिक कार्यकर्ता हैं, नमस्कार मैडम। तो हम मेडिकल Health सिस्टम पर बात कर रहे हैं देश के, और हमारा देश बीमारियों के लिहाज से कितना संवेदनशील है इस पर बात कर रहे हैं। तो कोरोना को लेकर के तो कोई बात अभी तक साफ तौर पर मेडिकल साइंस अभी तक खोज नहीं पाई है दुनिया की, और हम इस पर बात कर रहे थे कि अपना देश कहाँ टिक रहा है बीमारियों के लिहाज से। तो अभी 2016 में तत्कालीन जो Health मिनिस्टर थे जेपी नड्डा जी, उन्होंने एक रिपोर्ट राज्यसभा में पेश की थी और पेश उस रिपोर्ट में उन्होंने बताया था कि हमारे देश में करीब जितनी भी मौतें बीमारियों से होती हैं उनमें 12 फीसदी मौत हार्ट अटैक से होती हैं। सबसे ज़्यादा लोग दिल की बीमारियों से हमारे यहाँ मर रहे हैं। फेफड़े संबंधी जो बीमारियां हैं 10 फीसदी लोग उनसे मर रहे हैं। डॉक्टर साहब, डॉक्टर राजकुमार बजाज जी कह रहे हैं कि इस मुद्दे पर बात करने के लिए धन्यवाद। आभार आपका डॉक्टर साहब जुड़ने के लिए। आप कुछ वैज्ञानिक और कुछ मेडिकल साइंस की जो प्रॉब्लम्स हैं, जो समस्याएं हैं, वो जोड़ें इसमें, अच्छा रहेगा, हम सबको लाभ मिलेगा उसका। दूसरा, उस रिपोर्ट में उन्होंने बताया कि ब्रेन स्ट्रोक से लगभग नौ फीसदी लोग जो है वो लकवा और ब्रेन स्ट्रोक और मिर्गी इस टाइप की बीमारियों से मर जाते हैं। आंत से संबंधित बीमारियों से लगभग छः फीसदी लोगों की मौत होती है और सांस से जुड़ी जो दूसरी बीमारियां हैं उनसे भी लगभग साढ़े चार फीसदी लोगों की मौत हो जाती है। रोड एक्सीडेंट्स में लगभग 2.4 परसेंट लोग हमारे देश में मरते हैं।
कुल जो मौतें हमारे देश में होती हैं, उनका ये हिस्सा बता रहे हैं। यानी कि अगर सब इस तरह की सारी सुसाइड लगभग 2.6 परसेंट होते हैं, अगर ये सारी चीज़ें जोड़ दें तो 50 फ़ीसदी से ज़्यादा बैठती हैं। यानी हमारे देश में जो मौत होती हैं, उनमें से 50 फ़ीसदी से ज़्यादा मौत बीमारियों की वजह से, सड़क दुर्घटनाओं की वजह से होती हैं और उनको रोका जा सकता है अगर हमारा दे, हमारे देश का मेडिकल Health सिस्टम स्ट्रोंग हो। हम इस पहलू पर भी बात करेंगे इस चर्चा में कि क्या जनसंख्या किसी देश की तरक्की में बाधा है या ताकत है, इस पर भी बात करेंगे हम आगे। जनसंख्या नियंत्रण को ठोस पॉलिसी बननी चाहिए और अनियंत्रित नहीं होना चाहिए, लेकिन हम इस पर बात करेंगे। डॉक्टर बजाज कह रहे हैं कि हमें अभी कोरोना के संकट के साथ जीने की प्रणाली में, प्रणाली के बारे में सीखना होगा। बहुत सही चीज़ आपने डॉक्टर साहब जोड़ी है और इस पर हम चर्चा करेंगे विस्तार से। लगातार तमाम वैज्ञानिक, तमाम बड़े डॉक्टर्स दुनिया भर में यही कह रहे हैं कि इंसान को ये सीखना होगा कि वो आखिर कैसे कोरोना के साथ जी सके। चूँकि कोरोना का कोई इलाज अभी दूर दूर तक दिखाई नहीं दे रहा है, वैक्सीनेशन में भी वक्त लगेगा, इसलिए ज़रूरी है कि इस वायरस से लड़ने जूझने के तौर तरीके हम सीखें। सारे वैज्ञानिक आज के दौर में यही सलाह दे रहे हैं और कल परसों प्रधानमंत्री मोदी जी ने भी यही सलाह दी। उन्होंने भी कहा कि इसी के साथ हमको जीना सीखना होगा और बदलना होगा चीज़ों को। लेकिन हम ये भी एक बड़ी चुनौती है कि भारत जैसे देश में जहाँ नॉर्थ india में बहुत डेंस पॉपुलेशन है, जहाँ सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना एक बड़ी चुनौती है, वहाँ ये कैसे संभव होगा। दूसरा, हमारे जो संसाधन हैं उनको मेडिकल Health की तरफ डाइवर्ट किया जाना बहुत ज़रूरी है। पूरे देश के तमाम संसाधनों का इस्तेमाल आज मेडिकल Health फैसिलिटीज़ बढ़ाने की तरफ किया जाना चाहिए। अगर नहीं किया जाएगा तो इसके परिणाम गंभीर हो सकते हैं। अभी तक तो देश में लोगों को मास्क तक भी नहीं मिल पाया है और प्रधानमंत्री को मजबूरी में ये कहना पड़ा कि गमछा भी बांध सकते हैं लोग। हालांकि एक हद तक गमछा बांधना ठीक है, लेकिन मेरे डॉक्टर साथी बेहतर तरीके से इसको जानते होंगे कि गमछा उतना सेफ नहीं है जितना एन नाइन्टी फाइव मास्क है। मास्क लगाने के बाद वो हटता नहीं है खुद से, वो ज़्यादा सिक्योर है। गमछा आप बांध के रखेंगे तो वो खुल भी सकता है, उसको आप कई बार हाथ भी लगा सकते हैं, उसकी बाहर वाली लेयर अंदर जा सकती है, अंदर वाली लेयर बाहर जा सकती है। तो वैज्ञानिक नज़रिए से मास्क ज़्यादा बेहतर है गमछे के मुकाबले। लेकिन देश में जब उपलब्धता ही नहीं है तो प्रधानमंत्री ने एक सही सुझाव दिया कि कम से कम गमछा ही बांध लें। लेकिन आज पूरे देश के संसाधनों को इस तरफ मोड़ने की जरूरत है कि मेडिकल फैसिलिटीज इतनी बेहतर हों कि तत्काल लोगों को इलाज मिले।
निजी क्षेत्र के डॉक्टरों को भी सरकार विशेष सुविधाएँ दे करके, किट दे करके कोरोना की साथ चल रही इस लड़ाई में शामिल करे, उनको भी हिस्सा बनाए, उनको सुविधाएँ दी जाए, सारे अस्पतालों में बीमारियों का इलाज शुरू होना सुनिश्चित हो, इसकी भी व्यवस्था कराए सरकार, ये बहुत ज़रूरी है। तमाम बीमार लोग आज इलाज नहीं करा पा रहे हैं, उनके सामने बड़ी मुसीबत है। हमारे साथ साहित्यकार निर्मल गुप्ता जी जुड़े हैं। निर्मल सर, आपका मैं स्वागत करता हूँ। बहुत ही पैनी दृष्टि आप रखते हैं तमाम सारी चीज़ों पर और लगातार लिख भी रहे हैं बहुत सारे अखबारों में, आपके लेख बहुत जागरूक करने वाले होते हैं। तो मित्रों, ये सिचुएशन है हमारे देश की और अब मैं बात करना चाहूँगा अपने देश का जो मॉडल है, मैंने उसकी स्थिति बताई कि वो कितना कमज़ोर है हमारे देश का मेडिकल Health सिस्टम और वो कभी सरकारों के फोकस में नहीं रहा। राकेश टिकैत जी किसान नेता हैं, हमारे साथ जुड़े हैं। प्रोफेसर नवीन चंद लोहनी जी जुड़े हैं। नमस्कार आप दोनों को। टिकैत साहब राम राम। आ, किसान लगातार लगे हुए हैं, जूझ रहे हैं और आप किसानों को लगातार जागरूक कर रहे हैं कि वो कैसे इन हालात में सबसे अच्छा मॉडल, जैसे डॉक्टर बजाज ने अभी कहा था कि कोरोना के साथ जीना सीखना होगा, इसका सबसे अच्छा उदाहरण किसानों ने पेश किया है, जो इतनी विषम परिस्थितियों में भी अपना कामकाज लगातार कर रहे हैं और बचने की कोशिश भी कर रहे हैं। अमित बालियान जी नमस्कार। डॉक्टर बजाज कह रहे हैं कि गुड हाइजीनिक कंडीशंस करनी होंगी, बहुत सही कहा आपने। और गुड हाइजीनिक कंडीशंस का सीधा संबंध लिविंग स्टैंडर्ड से है, यानी कि जब तक देश के आम लोगों की जो का जो जीवन स्तर है वो बेहतर नहीं होगा, तब तक गुड हाइजीनिक कंडीशंस एक सपना ही होंगी। प्रोफेसर नवीन चंद लोनी सर कह रहे हैं बचाव के सभी संभव साधन अपनाने चाहिए। तो हम बात कर रहे थे, अभी तक के हिस्से में हमने बात की कोरोना वारियर्स के सामने जो चैलेंजेस हैं उनकी, अभी तक हमने बात की उन संभावनाओं पर कि वो क्या हो सकती हैं, जिसमें डॉक्टर बजाज ने जोड़ा कि हमें कोरोना के साथ जीना सीखना होगा। अभी इसके सिवा तत्कालिक तौर पर कोई सॉल्यूशन दिखाई नहीं दे रहा है। अब तीसरी बात यह आती है कि हमारे देश का जो कमज़ोर मेडिकल Health सिस्टम है, जो पूरी दुनिया की रैंकिंग में एक सौ अट्ठावनवें नंबर पर टिकता है एक सौ पचानवे देशों की, क्या उसको मजबूत नहीं होना चाहिए? क्या इस देश के एजुकेशन सिस्टम को, इस देश के मेडिकल Health सिस्टम को ऐसा नहीं बनाया जाना चाहिए कि उस तक ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की पहुंच हो? इस पर, इस हिस्से पर अब हम बात करते हैं। इसका सबसे शानदार मॉडल इस वक्त पेश किया है cuba ने। cuba एक छोटा सा लैटिन अमेरिकी देश है जो America के बिल्कुल करीब है और cuba की पॉपुलेशन लगभग डेढ़ करोड़ है।
cuba ने हाल में ही जब इटली बुरी तरह से कोरोना से हार गया, एक खास बात और सामने आई कि ऐसे देश जिनका मेडिकल Health सिस्टम बहुत स्ट्रोंग था, उनमें जब कोरोना ने हमला किया तो वो उनका जो मेडिकल, सुशील उपाध्याय जी हमारे साथ जुड़े हैं, नमस्कार, आप बहुत ही अच्छे वेबिनार्स लगातार कर रहे हैं। दीपक शर्मा जी जुड़े हैं, विजय पवार जी कह रहे हैं कि हमें अपनी आदतों और व्यवहार में परिवर्तन करना होगा। दीपक जी ने कहा कि हमें ऐसे हालात में ही आगे आने वाली चुनौतियों के लिए पहले से तैयार रहना होगा। यानी ये सही बात है कि पूरे देश में ज़्यादातर लोग अब इस तरफ सोच रहे हैं, इस तरफ काम कर रहे हैं कि कोरोना के रहते हुए ह्यूमन लाइफ कैसे नॉर्मल हो, कैसे हम उससे बचते हुए अपने कामकाज करें और चीज़ें प्रभावित नहीं हो। तो हम बात कर रहे थे cuba के मॉडल पर कि cuba का मेडिकल Health मॉडल क्या है, वो कैसे काम करता है और कैसे एक डेढ़ करोड़ की पॉपुलेशन का छोटा सा देश जो प्राकृतिक संसाधनों के मामले में बहुत गरीब है, लेकिन उसकी अर्थव्यवस्था बहुत सुदृढ़ है और वो न केवल अपने नागरिकों की ज़िंदगी बचा रहा है बल्कि दुनिया भर में मेडिकल Health फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करा रहा है। आखिर क्या है cuba का मॉडल, इस पर बात करते हैं। cuba ने जगमोहन शकाल जी हमारे साथ जुड़े हैं, कैंट बोर्ड के पार्षद हैं। नमस्कार जगमोहन जी, हम cuba के Health मॉडल पर बात कर रहे हैं और अपने देश से कंपैरिजन कर रहे हैं उसका। cuba ने अभी बावन डॉक्टरों की टीम इटली में भेजी है, जो सबसे ज़्यादा प्रभावित है इटली इस समय कोरोना से। सर्वेश पुंडीर जी कह रही हैं कि अभी तक ऐसा सिद्ध नहीं किया है वैज्ञानिकों ने कि गर्मी बढ़ने से कोरोना खत्म हो जाएगा, क्या ये सिर्फ कयास हैं? सही कहा आपने, अभी तक ऐसा कोई मेडिकल रिसर्च सामने नहीं आया है कि एनवायरमेंटल टेम्परेचर बढ़ने से कोरोना ख़त्म हो जाएगा। ऐसी कोई संभावना डॉक्टरों ने, वैज्ञानिकों ने अभी नहीं जताई है और ये सिर्फ अभी तक गॉसिप है। ऐसा ऐसा कुछ होता हुआ प्रतीत नहीं हो रहा है कहीं कि ये 50 डिग्री तक भी, 50 डिग्री तक हमारे देश में टेम्परेचर जाता है 50-52 तक, तो उस तक कोरोना ख़त्म नहीं होगा। ये ये अभी तक की जो स्टडीज हैं उनमें सामने आ रहा है। अभी तक ऐसा कोई वैज्ञानिक शोध हमारे सामने नहीं है जो ये कह दे कि 50 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर हो जाएगा तो ये कम हो जाएगा। और खुद प्रधानमंत्री जब संबोधित कर रहे थे तो उन्होंने ये संकेत दिए थे ऐसे कि अभी ये लड़ाई लंबा चलने वाली है, इसलिए लोग अपनी आदतों को बदलें और अपने व्यवहार को बदलें, परिस्थितियों के हिसाब से खुद को ढालें। विकास गर्ग जी नमस्कार। तो हम बात कर रहे थे कोरोना के बारे में, जिसने इस वक्त न केवल इटली में, वेनेजुएला में, निकारगुआ में, जमैका में, सूरीनाम में भी अपने डॉक्टर्स भेजे हैं। ख़ास तौर पर cuba उन देशों में डॉक्टर भेजता रहा है जहाँ महामारियाँ फैली हैं, जहाँ साउथ अफ्रीका के देश जहाँ अक्सर महामारियाँ फैलती हैं, उनमें वो मेडिकल सेवाएँ देता है, उनमें अपने डॉक्टर भेजता है। और अपने मेडिकल Health सिस्टम को अपग्रेड करने के लिए, अपने डॉक्टरों को प्रशिक्षित करने के लिए, एडवांस करने के लिए वो जिस देश में भी दुनिया के कोई नई बीमारी आती है, नई महामारी आती है, तुरंत अपने डॉक्टरों की टीम इलाज करने के लिए वो वहाँ भेजता है और अपने Health सिस्टम को, अपने मेडिकल ज्ञान को लगातार अपग्रेड करता है, अपडेट करता है, लगातार नए नए डॉक्टर पैदा करता है और उन डॉक्टरों को दुनिया भर में भेजता है और वही उसके रिवेन्यू का बड़ा सोर्स हैं। साठ से ज़्यादा देशों में डॉक्टर भेज रखे हैं इस वक्त cuba ने। तीस हज़ार से ज़्यादा डॉक्टर उसके सेवाएँ दे रहे हैं विदेशों में। cuba की स्थिति यह है कि वहाँ 155 लोगों के ऊपर एक डॉक्टर है। एक डॉक्टर के पास सिर्फ 155 लोगों के इलाज की जिम्मेदारी है। इतनी ज़्यादा उपलब्धता वहाँ डॉक्टरों की है और वो लगभग 123 देशों के डॉक्टरों को अपने यहाँ ट्रेनिंग देता है। मेडिकल की पढ़ाई का भी बड़ा सेंटर है वो। और cuba 2004 में दुनिया के सामने बड़े तौर पर तब उधरा उभरा जब अपनी मेडिकल सेवाओं का लोहा उसने तब मनवाया जब 2004 में उसने एक साथ 35 लाख से ज़्यादा लोगों की आंखों का ऑपरेशन किया। मैं डॉक्टर बजाज की बात जोड़ना चाहता हूं, उन्होंने कुछ जोड़ा है। वो कह रहे हैं कि शादी, पार्टी, जन्मदिन जैसे आयोजनों पर हमें सोचना होगा। कम से कम लोग आएँ, मास्क लगाकर आएँ, आयोजन स्थल के गेट पर सैनिटाइजर मशीन लगी हो, हैंड सैनिटाइजर रखे हों, गेट पर फूल बरसने की जगह सैनिटाइजर दिया जाए। ठीक कह रहे हैं डॉक्टर साहब, बता रहे हैं कि कैसे हमें अपने जीवन में कुछ चीज़ों को अपने जीवन का हिस्सा बना लेना होगा। सही चीज़ जोड़ी आपने। धर्मेंद्र मिश्रा जी लखनऊ से हमारे साथ जुड़े हैं। धर्मेंद्र जी नमस्कार। तो हम बात कर रहे थे कि cuba की मेडिकल Health सिस्टम के बारे में। 2004 में पूरी दुनिया में cuba का मेडिकल Health सिस्टम जो है, उसका जो मॉडल है, उसने लोहा पहली बार तब मनवाया जब उसने एक साथ 45 लाख लोगों की आई सर्जरी की, बहुत सस्ते में की। और ये सब लातिन अमरीकी देशों के लोग थे, अफ्रीकी देशों के लोग थे, America के भी लोग थे जिन्होंने वहां जाकर के सर्जरी कराई। ऑपरेशन मिराकल का इसको नाम दिया गया दुनिया में। अफ्रीका में जब इबोला आया तो वहां भी अपने डॉक्टर्स इन्होंने भेजे और cuba ने एक दवाई ईजाद की थी immunity बढ़ाने की, जिसका नाम था इंटरफेरॉन अल्फा टू बी। इस दवाई को ये माना गया कि ये यूरोप में, America, अमेरिकन देशों में, America में, लैटिन America में ये लोगों की immunity बढ़ाने में ज़बरदस्त ढंग से इसकी मान्यता हुई। लोगों ने एक्सेप्ट किया कि ये immunity बढ़ाती है। इस तरह का मॉडल cuba cuba का है। डेढ़ करोड़ की आबादी का देश जो दुनिया के दूसरे देशों में जो डॉक्टर्स भेजता है, उससे जो कमाई होती है, उससे उसकी अर्थव्यवस्था चलती है, उसकी अर्थव्यवस्था का बड़ा हिस्सा है। वेनेजुएला जैसे देशों से वो मेडिकल फैसिलिटीज प्रोवाइड कराने के बदले कच्चा तेल लेता है बदले में। दूसरे देशों के साथ वो इस तरह का एक्सचेंज का सिस्टम भी चलाता है कि वो मेडिकल मेडिकल फैसिलिटीज प्रोवाइड कराता है और कुछ दूसरी जो ज़रूरी चीज़ें हैं अपने देश के लिए उनको लेता है। सुमित नागर जी जुड़े हैं हमारे साथ, गौतम बुद्ध नगर से नीरज सचदेवा जी जुड़े हैं। नमस्कार, आप सबका धन्यवाद। तो मित्रों, ये बात हो रही थी कि क्या ये संभव है कि भारत में इस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा किया जा सके। भारत विविधताओं वाला देश है और भारत में ताकतवर लोगों का कब्जा है यहाँ के मेडिकल फील्ड पर, मेडिकल एजुकेशन के ऊपर। लेकिन अगर सरकार चाहे तो हो सकता है, समाज चाहे तो हो सकता है। इसके उदाहरण हमारे सामने हैं। जब इस देश में बैंकों का राष्ट्रीयकरण एक साथ किया गया तो आवाज़ तक नहीं आई, रातों रात राष्ट्रीयकरण हो गया इस देश में। और बड़ा उदाहरण मैं आपको देता हूँ, क्या कभी कोरोना के पहले किसी ने सपने में भी ये सोचा था कि 130 करोड़ लोगों को एक महीने के लिए घर में बंद किया जा सकता है? कोरोना आया, प्रधानमंत्री ने सबसे अपील की और एक महीने से 130 करोड़ लोग लॉकडाउन में हैं, सड़कों पर नहीं निकले, अपने घरों से नहीं निकले और तमाम इंडस्ट्रीज बंद हैं। इंडस्ट्रीज चलाने वाले लोग सरकारें बदलने की स्थिति में होते हैं, सरकारों की नीतियाँ निर्धारित करने की स्थिति में होते हैं, बदलवाने की स्थिति में होते हैं। लेकिन जब सरकार ने ये व्यवस्था की तो उन्हें समाज के साथ, सरकार के साथ आकर के खड़ा होना पड़ा। तो अगर सरकार देश के मेडिकल Health सेवाओं का राष्ट्रीयकरण करती है, एक बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करती है और 130 करोड़ लोगों में cuba जैसी सिचुएशन बनाने के लिए बड़े पैमाने पर मेडिकल कॉलेजेस खोलती है, जहां ऐसे नौजवान जिनके पास काम नहीं है उनको प्रशिक्षित किया जा सके, उनको डॉक्टर बनाया जा सके, ऐसी व्यवस्था की जा सकती है। इस देश में हर एक किलोमीटर पर, हर दो किलोमीटर पर अस्पताल की ज़रूरत है। इस देश में दस हज़ार लोगों पर एक डॉक्टर की नहीं, cuba की तरह 155 लोगों पर एक डॉक्टर की ज़रूरत है और ये संभव है। हमें अपनी प्राथमिकताएं तय करनी होंगी कि जनता की सेहत और जनता की ज़िंदगी हमारी सरकार की पहली प्राथमिकता है।
या इस देश में हजारों करोड़ की मूर्तियाँ लगवाना इस देश की सरकारों की प्राथमिकता है, या हवाई यात्राओं में महँगा खर्च करना, करोड़ों अरबों रुपए हवाई यात्राओं में खर्च करना इस देश की प्राथमिकता में है, ये तय करना होगा। और ये वक्त आ गया है कि सरकारें अपनी प्राथमिकताओं पर गंभीरता से चिंतन करें और तय करें कि क्या इस देश में अभी भी जीडीपी का केवल 1.2 परसेंट ही Health, मेडिकल Health सेवाओं पर खर्च होना चाहिए या इसे तत्काल बढ़ा करके 10 परसेंट, बीस परसेंट और 30 परसेंट तक ले जाना चाहिए। अगर हम ले जाते हैं तो वही जनसंख्या, वही आबादी जो आज हमें बोझ लगती है, वो एक एसेट बन सकती है। अगर हम बड़े पैमाने पर भारत, दुनिया भर की जो अध्ययन है वो ये बताते हैं कि भारत युवाओं का देश है, सबसे ज़्यादा युवा शक्ति इस वक्त भारत में है। अगर इस युवा शक्ति को हम डॉक्टर बना करके तैयार करते हैं, हम इसको पढ़ा लिखा करके मेडिकल Health के फील्ड में ले जाते हैं। पंजाब से जुड़े हैं हमारे साथी संजू, कैसे हैं संजू? लगातार बहुत अच्छा कर रहे हैं आप वहाँ। विजय गर्ग जी जुड़ी हैं। विजय जी कह रहे हैं कि आने वाले समय में हमें मेडिकल Health सेवाओं को लेकर के अवेयर होना होगा, केमिकल और प्लास्टिक का जो लाइफ स्टाइल है उसको बदलना होगा। ठीक कहा विजय जी आपने, इस तरह के बदलावों की भी ज़रूरत है। इकोसिस्टम, इन्वायरमेंट, इन सारी चीज़ों पर सोचना होगा। इस देश के इकोसिस्टम को डिस्टर्ब होने से बचाने के लिए, इस देश के एनवायरनमेंट को बचाने के लिए, इस देश के मेडिकल Health सिस्टम को स्ट्रोंग करने के लिए सरकारों को और ज़्यादा पैसा खर्च करना होगा, इसको प्राथमिकताओं में लेके आना होगा। अगर इसको हम प्राथमिकताओं में लेकर के नहीं आए तो ये तय मान लीजिए कि आने वाले वक्त में कोई भी महामारी कोरोना से बड़ी आफत लेकर के आ सकती है। और अब जबकि ये कहा जा रहा है कि हम 130 करोड़ लोगों का देश ये सीख ले कि कोरोना के साथ कैसे जीना है, तब तो कम से कम इस देश में मेडिकल फैसिलिटीज़ को इतना स्ट्रोंग करना ही होगा कि मामूली बीमारियों में लोग ना मरें, उनको समय पर इलाज मिले, सही इलाज मिले और इस देश की श्रम शक्ति, यूथ, इस देश का मानव संसाधन, इस देश के मानव संसाधन में तब्दील हो जाए। ट्रेन डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ हम बड़े पैमाने पर तैयार करें, बड़े पैमाने पर मेडिकल कॉलेजेस खोलें। जब मेडिकल कॉलेजेस हम खोलेंगे तो उनमें एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होगा, कंस्ट्रक्शन में बूम आएगा और जब नए डॉक्टर्स तैयार होंगे तो देश में अस्पतालों का एक बड़ा नेटवर्क खड़ा होगा।
और वो न केवल देश में बल्कि विदेशों में भी सेवाएँ दे सकते हैं। इसलिए ये असंभव नहीं है, ये नामुमकिन नहीं है कि देश के मेडिकल Health सिस्टम को अपग्रेड किया जा सके, उसको cuba जैसे छोटे देश के मुकाबले में खड़ा किया जा सके। cuba तो ऐसा, हमारा देश तो बहुत ही विविधताओं वाला देश है, हमारा देश प्राकृतिक संसाधनों के मामले में बहुत ही अमीर है और मानव संसाधन तो यहाँ इतना है कि अगर हम उसको ट्रेनिंग दे करके डिफरेंट फील्ड में हम उसको एजुकेट करें, हम उसको ट्रेंड करें और उतार दें दुनिया के तमाम देशों में सेवाओं के लिए, तो वो बड़ी ताकत बन सकता है। वो तमाम एसेट्स, तमाम रिवेन्यू इस देश के लिए आ सक, लेकर के आ सकता है, जिससे बड़े पैमाने पर पब्लिक वेलफेयर हो सकता है। अतुल शर्मा जी हमारे साथ जुड़े हैं। अतुल जी कैसे हैं? मैं कुछ साथियों की के जो कमेंट्स हैं वो पढ़ना चाहूँगा और उसके बाद आप सबसे उम्मीद करूँगा कि आप लगातार जहाँ हैं, जैसे भी हैं, इस मुद्दे पर बहस करें, लोगों से बातचीत करें कि आखिर क्या होना चाहिए। प्रोफेसर मोनू सिंह लिख रहे हैं, हमें अपने महानगरों के आकार पर भी ध्यान देना होगा। शहरों का अनियोजित विकास जिसमें बिना किसी रोक टोक के जनसंख्या का सैलाब उमड़ता जा रहा है, जीवन जीने के का कोई पैमाना ही नहीं है। घरों के नाम पर दड़बे, घरों के नाम पर दड़बे, माफ़ कीजिएगा मैं पढ़ रहा हूँ इसको, थोड़ा सा आपको असुविधा हो सकती होगी। मुंबई की धारावी जैसे स्लम एरिया में कैसे सोशल डिस्टेंसिंग का, पर्सनल हाइजीन का पालन संभव है, या कैसे काम करें, ये एक बड़ी चुनौती है। शहरों को के साथ गांवों को स्मार्ट बनाना होगा, स्वास्थ्य सेवाओं का भी विकेंद्रीकरण करना होगा। और बड़े फलक पर डॉक्टर मोनू सिंह इस बातचीत को ले गए हैं। हम अगले फेसबुक लाइव में इस पर बात करेंगे। सही कहा डॉक्टर मोनू सिंह ने कि देश का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, देश के डेवलपमेंट का जो मॉडल है, उसका Health से, पब्लिक Health से सीधा संबंध है। आप जिस तरह का डेवलपमेंट का मॉडल इस देश ने एडोप्ट किया है, कुछ खास शहरों, कुछ खास इलाकों में विकास हुआ है और रोजगार के लिए एक अंधी दौड़ उन शहरों की तरफ हुई है। बड़े पैमाने पर लोग गांवों से उन शहरों में शिफ्ट हुए हैं, वहाँ स्लम एरिया विकसित हुए हैं, वहाँ पॉपुलेशन डेंसिटी बढ़ी है। उसी का नतीजा हुआ है कि कुछ ऐसे टापू बन गए हैं जहाँ विकास, जहाँ समृद्धि के सारे सागर दिखाई देते हैं, लेकिन वहाँ की पॉपुलेशन डेंसिटी आज बड़ी आफत बन गई है। इन सारे मुद्दों पर आगे बात करेंगे। दीपक तालान जी कह रहे हैं, बहुत ही जुझारू और ऊर्जावान साथी हैं दीपक जी, कहते हैं युवाओं का सही दिशा में प्रयोग किया जाना चाहिए, सलाह सही है। बिल्कुल सही बात है दीपक जी।
जब तक हम अपने देश की जनसंख्या को बोझ समझेंगे, उस युवा शक्ति को बोझ समझते रहेंगे जो ताकत बन सकती है, एसेट बन सकती है, जो वास्तव में इस देश को तरक्की की कतार में आगे ले जाकर खड़ा कर सकती है, तब तक समस्या का समाधान नहीं हो सकता है। हम जनसंख्या नियंत्रण के लिए, फ्यूचर के लिए प्लानिंग ज़रूर बनाएँ। प्रोफेसर कई और नए साथी जुड़े हैं यहाँ, अभी मैं उनका स्वागत करना चाहूँगा और उन्होंने जो कमेंट्स किए हैं उनको भी उनका जिक्र करना चाहूँगा। कपिल तोमर जी जुड़े हैं, जैन को बड़ौत कॉलेज के पूर्व छात्र संघ अध्यक्ष हैं। नमस्कार कपिल जी। दीपक सिरोही जी नमस्कार। संजू सिंह जी नमस्कार। विजय जी ने कमेंट जोड़ा है, मैंने पढ़ा अभी। डॉक्टर बजा बजाज लगातार बने हुए हैं। आप और चीज़ें जोड़ सकते हैं डॉक्टर साहब, किस तरह के चैलेंजेस फेस कर रहे हैं इस समय हम। सुशील राणा जुड़े हैं, ललित यादव जी जुड़े हैं। आप सबका बहुत आभार, बहुत धन्यवाद। तो हम आने वाले दिनों में इस पर भी बात करेंगे कि डेवलपमेंट के मॉडल का ह्यूमन Health से क्या रिलेशन है और डेवलपमेंट का मॉडल क्या होना चाहिए, इस पर भी बात करेंगे। और क्या पॉपुलेशन वाकई में इस देश की तरक्की के पाँव में बेड़ी है या वो पॉपुलेशन एक एसेट है, वो मानव संसाधन है, वो इस देश को तरक्की की ऊंचाइयों तक ले जा सकता है, इस पर भी बात करेंगे। और दुनिया के सबसे ज़्यादा जनसंख्या और सबसे कम जनसंख्या वाले देशों से भी तुलना करेंगे। हमारे पड़ोस का ही देश चीन है कि चीन के संसाधन क्या हैं, उसकी पॉपुलेशन क्या है, उसने कैसे इस्तेमाल किया है, जो कम आबादी वाले देश हैं उनकी क्या स्थिति है, वो कितने संपन्न हैं और हमारा देश कहाँ स्टैंड करता है। फोकस ह्यूमन Health ही रहेगा, लेकिन उसके इर्द गिर्द जो बाकी सारे इश्यूज हैं वो हम उठाते रहेंगे। आप सब लगातार जुड़े रहे, आप सबने ध्यान से बातें सुनी, कमेंट्स किए, आप सब इस चर्चा का हिस्सा बने, आप सबका बहुत धन्यवाद। मैं चाहूँगा कि विस्तार से और सारी चीज़ें आप इसमें जोड़ें ताकि अगली बार जब हम फेसबुक लाइव पर हों तो और इस चर्चा को बेहतर बना सकें। फेसबुक ने एक अच्छा ऑप्शन पिछले दिनों दिया था कि उस पर हम लाइव भी जुड़ सकते थे, एक साथ कई कई साथी जुड़ सकते थे, लेकिन वो ऑप्शन फ़िलहाल बंद कर दिया है। वो एक अच्छा ऑप्शन था, उस पर वो ऑप्शन अगर अवेलेबल होता तो हम डायरेक्ट लाइव बातचीत भी कर सकते थे इसमें इसमें लेकिन अगले कुछ एपिसोड्स में हम उसका विकल्प तलाशने की कोशिश करेंगे कि आखिर आप लोग जो कमेंट्स लिख रहे हैं, कमेंट्स के बजाय डायरेक्ट आप लोगों की बात भी उसमें शामिल हो जाए, इसका भी कुछ रास्ता तलाशते हैं। धन्यवाद, नमस्कार।